मंगलवार के दिन आपको हनुमान जी के कुछ ऐसे अचूक उपाय बताती हूँ जिससे आपकी हर मनोकामना पूरी होती है। बजरंग बली आपकी हर इच्छा पूरी कर देते हैं, बस आपको सही तरीके के उपाय करने हैं। मंगलवार को घर में पारद से निर्मित हनुमान जी की प्रतिमा स्थापित करें। पारद को रसराज कहा जाता है। पारद से बनी हनुमान प्रतिमा की पूजा करने से बिगड़े काम भी बन जाते हैं। पारद से निर्मित हनुमान प्रतिमा को घर में रखने से सभी प्रकार के वास्तुदोष दूर हो जाते हैं, साथ ही घर का वातावरण भी शुद्ध हो जाता है। रोज इसकी पूजा करने से किसी भी तरह की कोई भी बुरी नज़र नहीं लगती। किसी को पितृदोष हो तो उसको रोज पारद हनुमान की प्रतिमा की पूजा करनी चाहिए, इससे पितृदोष समाप्त हो जाते हैं। मंगलवार के दिन तेल, बेसन और उड़द के आटे से बनाई हुई हनुमान जी की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा करने पर तेल और घी का दीपक जलाएं और अच्छे से पूजा कर पुआ, मिठाई आदि का भोग लगाइए। इसके बाद 27 पान के पत्ते, सुपारी आदि मुख शुद्धि की चीजें लेकर इनका पान बनाकर हनुमान जी को अर्पित कीजिए। इसके बाद इस मंत्र का जाप करें, नमो भगवते आंजनेयाय महाबलाय स्वाहा। फिर आरती करें, स्तुति करें, इच्छा बताएं और प्रार्थना करें। इस मूर्ति को विसर्जित कर दें। इसके बाद किसी जरूरतमंद को भोजन कराकर दान करें, सम्मान से विदा करें। ये उपाय करने से जल्दी ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। मंगलवार को शाम के समय पास के किसी ऐसे मंदिर जाइए जहां भगवान श्री राम और हनुमान जी दोनों की ही प्रतिमा हो। वहां जाकर श्री राम और हनुमान जी की प्रतिमा के सामने शुद्ध घी के दीपक जलाएं। इसके बाद वहीं भगवान श्री राम की प्रतिमा के सामने बैठकर हनुमान चालीसा का और हनुमान प्रतिमा के सामने बैठकर राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। इस उपाय से भगवान श्री राम और हनुमान जी दोनों की ही कृपा आपको प्राप्त होगी। आप एक काम और कर सकते हैं, रामनवमी के दिन या संडे के दिन पास के किसी हनुमान जी के मंदिर में जाइए और हनुमान जी को सिंदूर और चमेली का तेल अर्पित करें। अपनी मनोकामना इनसे कहें, इससे हनुमान जी प्रसन्न होते हैं और भक्त की हर मनोकामना पूरी करते हैं। मैंने आपको अभी बताया है कि पारद के बजरंग बली को घर में स्थापित करें, लेकिन इसके साथ ही आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि पारद का शिवलिंग भी कमाल का होता है। पारद का शिवलिंग आपको कई संकटों से बचा लेता है। अगर आप में कॉन्फिडेंस की कमी है, खुलकर अपनी बात नहीं कर पाते, लोग अगर आपको दब्बू बोलते हैं तो आपको पारद शिवलिंग की पूजा करनी चाहिए। इससे आप रिफ्रेश रहेंगे, हजारों लोगों को अपनी बोली से दीवाना बना लेते हैं। माँ लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए पारद के शिवलिंग की विशेष तौर पर पूजा की जाती है। आर्थिक संकटों से मुक्ति के लिए किसी भी महीने में प्रदोष काल के दिन पारद के शिवलिंग की पूजा करके शिव स्तोत्र से अभिषेक करें। फिर हर दिन पूजन करते रहें। कुछ ही समय में आर्थिक स्थिति ठीक होने लगती है, कर्ज मुक्ति होती है।
पारे से बने गणेश और लक्ष्मी की नियमित पूजा करने से धन प्रॉपर्टी के स्वामी बना जा सकता है। इससे सिद्धि बुद्धि के साथ सोना भी मिलता है। जिस घर में पारद से बनी कोई भी चीज़ जैसे शिवलिंग, पारद माला, पारद का कोई बर्तन मौजूद हो, वहाँ नेगेटिव एनर्जी नहीं रहती है। परिवार में अशांति हो, सदस्यों के बीच मतभेद हो, लड़ाई झगड़ा हो, तो पारद का किसी भी बर्तन में गंगा जल भरकर घर के ईशान कोण या घर के बीच में रखें। इस जल को रोज रात में रखें और सुबह किसी गमले में डाल दें। इससे घर में शांति आएगी। पद प्रतिष्ठा सम्मान के लिए पारद और रुद्राक्ष की माला पहने। पारद और रुद्राक्ष दोनों की माला धारण करने से अनहोनी का डर दूर हो जाता है।